हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। ramjikipathshala में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बेहतर ढंग से चल रही होगी। आप सबको पता है कि 12 नवंबर से आपकी परीक्षा चालू हो जाएगी, तो अब बिल्कुल भी एक तो घबराने की ज़रूरत नहीं है और साथ में जो ज़रूरत है, अब ज़रूरत किस चीज़ की नहीं है, घबराने की ज़रूरत है। किस चीज़ की? मैक्सिमम प्रैक्टिस और मैक्सिमम रिवीजन की ज़रूरत है। ठीक है, मैक्सिमम रिवीजन की आपको नीड है, ये काम आपको करना है। तो आप एक चीज़ जो सबसे क्रिटिकल टॉपिक इसमें माना जाता है वो मूल विधि माना जाता है। ठीक है, बच्चे ज़्यादातर इससे घबराते हैं, पर ramjikipathshala ने इस सब्जेक्ट को बिल्कुल हलवा बना दिया है। तो मैंने आपको डिटेल सब चीज़ें पढ़ा दी थी और हम लोग मूल विधि की प्रैक्टिस कर रहे थे। तो उसमें से अभी आ, मैं ऊपर यहाँ पे इधर आपको आ, इसका प्लेलिस्ट दे दूंगा। चार पांच वीडियो पहले आईपीसी हो चुके हैं, आज आईपीसी का लास्ट लेक्चर है। यदि आप आईपीसी के सारे क्वेश्चन देख लेते हैं तो मैं वादा करता हूं आपका एक भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। और एक छोटी सी वीडियो बनाऊंगा जिसमें आईपीसी के मोस्ट इंपोर्टेंट सेक्शन होंगे, इसी तरह सीआरपीसी की बनाऊंगा। तो अभी आप चैनल पर अगर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलना और बेल नोटिफिकेशन ऑन करना ना भूलना। डिस्क्रिप्शन में Telegram का लिंक दे दूंगा और साथ में हिंदी की भी और संविधान की भी, और अलग से प्रैक्टिस चलेगी किस चीज़ की, आपकी आ, जो रचनाएं हैं, आपकी साहित्यकार है, वहां से आपका प्रश्न छूटने नहीं दिया जाएगा। आप बिल्कुल भी चिंता मत कीजिए। तो चलिए आज का क्वेश्चन है। आपसे पहले एक सौ अस्सी क्वेश्चन प्रैक्टिस कर चुके हैं। इस इस इसका पीडीएफ भी मैं कल तक आपका ये डलवा दूंगा। ठीक है, कल तक आपका इसके पीडीएफ भी मैं डलवा दूंगा, आप चिंता मत कीजिए बिल्कुल। Telegram ग्रुप में ही, ठीक है, आप Telegram को ज्वाइन कर लीजिए। क्वेश्चन है हमारा क क सार्वजनिक मार्ग पर पड़ा हुआ एक हजार रुपए का नोट उठा लेता है। क्या कर लेता है? एक हजार रुपए का नोट उठा लेता है। एक व्यक्ति है, वो क्या काम कर रहा है, वो रोड पे जा रहा है, सार्वजनिक मार्ग है, वहां पर एक हजार रुपए का नोट पड़ा हुआ है, ठीक है, और वह उस नोट को उठा लेता है। आगे कंडीशन क्या लिखी है, जो ए है यानी कि क है, वह यह नहीं जानता कि नोट किसका है, तो क ने अपराध किया। किस चीज का? चोरी का अपराध किया, लूट का अपराध किया, आपराधिक दुर्विनियोग किया। तो लूट तो बिल्कुल नहीं है, देखो लूट तो बिल्कुल नहीं है। लूट किसमें है? धारा 390 में, ये चीज आपको ध्यान रखनी। चोरी किसमें है? धारा 378 में है। आपराधिक दुर्विनियोग किसमें है? ठीक है, आपका तीन सौ पांच में है ना, ये चार सौ पांच में है। ये आप थोड़ा सा इस पे ध्यान दीजिए कि आपराधिक दुर्विनियोग कितने में है? चार सौ पांच में है। ओके, तो अब इसमें ये देखना है कि उसने कौन सा अपराध किया। तो लूट तो हमेशा डरा धमका के होती, लूट है नहीं। आपराधिक दुर्विनियोग क्या होता है कि किसी का कोई सामान लिया और भाई यार मैं तुझे दे दूंगा बाद में, और उसका क्या काम करते, सामान लौटाया नहीं, बेच दिया, किसी किताब पढ़ने के लिए ली और उसको क्या किया, बेच दिया। तो ये उसने भाई साहब ने गड़बड़ कर दिया। तो अब यहाँ पे देखो, यहाँ पे चोरी और कोई अपराध नहीं, ये दो ऑप्शन सटीक बैठ रहे हैं, पर यहाँ पर चोरी क्यों नहीं होगा? देखो यदि नोट पड़ा होता सार्वजनिक मार्ग पर, ठीक है, नोट सार्वजनिक मार्ग पर पड़ा होता और ए को पता होता कि यह नोट फलाने आदमी का है, मान लिया बी का होता और ए यहीं था, उसने देखा कि बी की जेब से गिरा, तो बी के कब्जे की वस्तु है और बेईमानी से ए ले रहा है तो चोरी हो जाती है यहाँ पर। पर जब ए को पता ही नहीं है कि भाई किसी के किसी कब्जे की संपत्ति है नहीं है, ना ही उसका ऐसा कोई दुराशय है, ना ही बेईमानी का कोई आशय है, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन हो जाएगा चार, ए ने कोई भी अपराध नहीं किया है। अगला है हमारा ये वाला एक सौ बयासी, जो यहाँ पे लिखा है अ ब लिखा है, ठीक है, ये मतलब बहुत अच्छे क्वेश्चन है जो लॉ में पूछे जाते हैं। अ और ब, यानी कि अ ब का मतलब है ए बी, ए बी के बी को सदोष हानि पहुँचाने के आशय से उसकी अंगूठी को नदी में फेंक देता है। ए ने क्या काम किया, आ, बी को हानि पहुँचाने के उद्देश्य से बी की जो अंगूठी थी, जो रिंग थी, उसको क्या काम किया भाई दिखाना यार, और लेके क्या किया, इस नदी में फेंक दिया। तो यहाँ पर ए ने क्या अपराध किया, चोरी का? बिल्कुल नहीं, उद्यापन का नहीं, लूट का नहीं, किस चीज का किया, रिष्टि का। रिष्टि को क्या कहते हैं, रिष्टि को नुकसान कहते हैं। रिष्टि शुद्ध हिंदी में है, नुकसान है, हानि है, वो क्या होती है, रिष्टि है। धारा 425 में इसका जिक्र है रिष्टि का, तीन सौ तिरासी में जिक्र है आपका उद्यापन का, 378 में इसका, लूट का 390 में है। ये चीज आप यहाँ पर ध्यान रखेंगे। अगला प्रश्न है, डकैती के अपराध के लिए अनिवार्य है कि कम से कम कितने व्यक्ति होने चाहिए? तो मैंने आपको क्या चीज बताया था, डकैती है तीन सौ इक्यानवे में और डकैती के लिए मिनिमम पाँच आदमियों का होना जरूरी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन सही सुमेलित नहीं है? इनमें से कौन सा सही मिला हुआ नहीं है? तो देखो जो दहेज मृत्यु है वो होती है 304 बी में, ठीक है, तो ये हमारा गलत हो गया। बलात्संग जो रेप है वो है आ, आपका 376 में, ठीक है, यहाँ पे 370 में आपका होता है अननेचुरल, अननेचुरल रिलेशन, अप्राकृतिक संबंध, अप्राकृतिक अपवाद होना, जिसमें मतलब आपकी <clears throat> जो आपकी वो आती है ना, विभिन्न कैटेगरीज आती हैं, जैसे एल जी बी टी है, वो लेस्बियन गे वगैरह जो आती हैं, ट्रांसजेंडर वगैरह, वो सब इसमें आ जाती हैं। जार कर्म, जार कर्म आपका बिल्कुल सही लिखा हुआ है इसमें तीन सौ सत्तानवे में ही है, और लूट आपका 390 में है, जबकि डकैती आपका तीन सौ इक्यानवे में है। तो यहाँ पर लूट सही नहीं है, बलात्संग सही नहीं है और दहेज मृत्यु सही नहीं है। तो एक, दो और चार कौन से में सही नहीं है, तो यही आपका यहाँ पर ऑप्शन हो जाएगा।
अगला प्रश्न है आपका यहाँ पर, सूची एक है और सूची दो है, ठीक है। क्या पूछा जा रहा है कि नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर चुनिए, ठीक है। सही उत्तर चुनना है मतलब कि देखना है कौन सा कहाँ पे क्या क्या और किस किस तरह से इसमें दिया गया है। एक सेकंड, आप एक सेकंड वेट कीजिए, आज मोबाइल को साइलेंट करना याद नहीं रहा, ये फिर बीच में बच जाएगा तो दिक्कत हो जाएगी, ठीक है। तो इसमें हमारा धारा तीन सौ तिरसठ, धारा तीन चार सौ पैंतालीस, धारा चार सौ इकतालीस और धारा पाँच सौ एक सारे के सारे बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इनको आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। क्या करना है? विशेष रूप से आपको इसमें ध्यान रखना है। तो आपका इसमें जो धारा चार सौ तिरसठ है वो कूट रचना से संबंधित है। किससे? कूट रचना से संबंधित है। जो धारा 445 है वह गृह भेदन से संबंधित है। गृह भेदन, घर में घुस जाना। 441 आपका आपराधिक अतिचार है और 501 आपका आपराधिक अभित्रास है। क्या है? आपराधिक अभित्रास है। तो चार सौ तिरसठ कूट रचना, 445 आपका आ, क्या हो जाएगा? गृह भेदन, 441 आपराधिक अतिचार और 501 आपराधिक अभित्रास। तो ये आपका ऑप्शन हो जाएगा ए सही। अगला प्रश्न है, ये इसमें है जार कर्म अपराध नहीं होता यदि उसके लिए, अब देखो जार कर्म क्या है, अब आपको पता है कि अमेंडमेंट हुआ था, ये क्वेश्चन थोड़ा सा पुराना है इसमें कि जार कर्म अभी अपराध है ही नहीं, जार कर्म को अपराध खत्म ही कर दिया गया। अडल्ट्री इंडिया में अपराध नहीं है। पर पहले क्या होता था कि यदि किसी की पत्नी किसी अन्य पुरुष के साथ अनैतिक संबंधों में लिप्त है तो चाहे पत्नी की सम्मति हो चाहे पत्नी की सम्मति न होवे, ठीक है, पत्नी की सम्मति हो चाहे पति पत्नी की सम्मति ना हो, ठीक है, मान लिया ए है और उसकी पत्नी बी है, उसके संबंध सी के साथ में है, तो मान लिया अगर इन्होंने इस ए ने अपनी पत्नी को सी के साथ पकड़ लिया तो पत्नी दोषी नहीं मानी जाती थी, जबकि सी दोषी माना जाता था। अब यहाँ पे देख लेते हैं हम क्या हो रहा है। जार कर्म अपराध नहीं होता यदि उसके लिए महिला के पति की सम्मति है, ठीक है। अब पत्नी की सम्मति थी कोई बात होती ही नहीं थी पहले, पर अगर महिला के पति की सम्मति है तो अपराध नहीं माना जाता, और अब तो है ही नहीं अपराध, ठीक है, अब तो खत्म ही हो गया, ठीक है। अगला प्रश्न है, अभयानंद मिश्रा बनाम बिहार राज्य निर्देश निर्देशकवाद है। क्या है? निर्देशकवाद है। मतलब अभयानंद मिश्रा बनाम बिहार राज्य वाला मामला किस चीज पर है, किस मुद्दे पर है, कौन से अपराध से संबंधित है, तो आपको याद रखना है ये आपराधिक प्रयास पर संबंधित है। आपराधिक अटेम्प्ट होता है ना, अटेम्प्ट करना, किसी चीज का प्रयास करना, उससे संबंधित है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद आपराधिक प्रयत्न से संबंधित नहीं है? आपराधिक प्रयास आपराधिक प्रयत्न से संबंधित नहीं है। तो अभी हमने देखा अभयानंद मिश्रा था, मोहम्मद याकूब वाला याद रखना है, तो मोहम्मद याकूब, अभयानंद मिश्रा, सुधीर कुमार बनर्जी, और जबकि ये तीनों के तीनों संबंधित हैं आपराधिक प्रयत्न से, जबकि रफीक वाला, रफीक बनाम यूपी।
ये वाला मुद्दा आपका आपराधिक प्रयत्न से संबंधित <coughs> नहीं है। थोड़ा सा गला खराब हो गया, हो जाता है, खांसी रही ना काफी दिन। अब ये अगला प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक अपूर्ण अपराध है? अपूर्ण अपराध मतलब कि पूरा अपराध नहीं है, ठीक है, अपूर्ण अपराध है। देखते हैं कौन सा है इसमें। तो अपूर्ण अपराध का क्या मतलब है? देखो, लोक न्यूसेंस है, कोई पब्लिक न्यूसेंस कर रहा है, पब्लिक न्यूसेंस है, विधि विरुद्ध जमाव है तो वो है, बलवा है तो वो है। आपराधिक प्रयत्न, जब कोई आदमी प्रयत्न करता है, अटेम्प्ट करता है, तो अपूर्ण अपराध माना जाता है, ठीक है, अपूर्ण अपराध माना जाता है। देखो जैसे माना क्या है, एक व्यक्ति ए है, एक व्यक्ति बी है। ए ने क्या किया, प्री प्लान किया कि बी को मारना है, वो कट्टा वट्टा लेके गया और गोली पट्ट से मारी उसको। अब उसके दिल में गोली लगी, यहाँ खत्म हो गया, तो ये क्या हो गया, यहाँ पे हत्या हो गई, ठीक है, क्या हो गया, हत्या हो गई। बट अगर दूसरा मामला देखा जाए, ए है और बी है, ए ने प्री प्लान किया, गोली मारी, गोली दिल में लगने की बजाय कंधे पे ला लगी और मरा नहीं, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अब वो अपराध क्या करना चाह रहा था, अपराध करना चाह रहा था वो पूरा जो भी हत्या का अपराध करना चाह रहा था, पर अपराध पूर्ण नहीं हुआ, यानी कि अपूर्ण रह गया, प्रयत्न माना गया, कोशिश तो करी, तो आपराधिक प्रयत्न क्या है, एक अपूर्ण अपराध है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है हमारा, बी की हत्या करने के उद्देश्य से ए ने बी के शयन कक्ष में रात्रि में प्रवेश किया, ठीक है, क्या किया, रात्रि में प्रवेश किया, रात्रि में प्रवेश किया, जबकि बी शहर से बाहर था, ए दोषी है। मतलब क्या हुआ कि ए है और बी है, और ये बी का कमरा है, ये बी का कमरा है। अब ए ने क्या काम किया, एक सेकेंड, ये कहाँ चला गया प्रश्न, हाँ ये रहा। ए ने क्या काम किया, बी को मारने के आशय से, उद्देश्य से बी के कमरे में रात को प्रवेश किया, रात को घुस गया, और उसको वहां जाके पता लगा कि भाई आ, इसमें ये तो बी यहाँ पे है ही नहीं, बी तो यहाँ गया हुआ है। तो ए ने क्या अपराध किया, हत्या का? बिल्कुल नहीं, हत्या तो हुई ही नहीं, ठीक है, हत्या तो हुई नहीं, हत्या के प्रयत्न का वो भी नहीं हुआ, किसी अपराध का नहीं, बिल्कुल नहीं। आपको पता होना चाहिए, जब अपराध करने के उद्देश्य से रात में किसी के घर में घुसते हैं या किसी के घर में घुसते हैं तो उसको गृह अतिचार माना जाता है। ये चीज आपको ध्यान रखनी है, घर में घुसने का अपराध किया। उसके बाद अगला प्रश्न है, वाई की मृत्यु कारित करने के आशय से एक्स उसे विष समझकर पिसी हुई चीनी दे देता है, ठीक है, क्या कर देता है, आ, उसे विष समझकर पिसी हुई चीनी दे देता है, वाई वह चीनी खा लेता है। एक्स ने क्या अपराध किया, मानो क्या है कि एक्स है वाई है और एक्स वाई को मारना चाहता है। अब वाई के पास क्या रखा है, पिसी हुई चीनी रखी है, और वाई को लगा कि उसको पता नहीं कि चीनी है, उसने समझा कि जहर है होगा, तो इसने वाई को खाने को दे दिया, वाई ने खा ली चीनी। तो अब वाई तो मरा नहीं, ठीक है, तो अब हुआ क्या, क्या यहाँ पर कोई अपराध हुआ? ठीक है, कोई अपराध नहीं हुआ। दूसरा है हत्या का प्रयत्न किया गया, आपराधिक मानव वध हुआ जो हत्या नहीं है का प्रयत्न माना जाएगा, या हत्या का दुष्प्रेरण किया। तो कौन सा यहाँ पर अपराध माना जाएगा? तो यहाँ पर अपराध माना जाएगा हत्या का प्रयत्न किया। उसने तो अपनी तरफ से काम कर दिया था, उसने तो अपनी तरफ से काम कर दिया था, तो यहाँ पर हत्या का प्रयत्न माना जाएगा। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान रखनी चाहिए। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा वाद आपराधिक प्रयत्न संबंधित है? अभी पढ़ के आए हम लोग, कौन सा है? अभयानंद मिश्रा बनाम बिहार। बारीन्द्र कुमार घोष कौन सा है? सामान्य उद्देश्य से है। के एम नानावती हत्या अचानक प्रकोपन संबंधित है, जिसपे रुस्तम बनी है, ये चीज आपको पता होगी। ठीक है, यहाँ पे अगला प्रश्न है, ए अपनी माँ के दूध के गिलास में विष को दो, विष के दो दाने इस उद्देश्य से मिला देता है कि वह उसे पिए और मर जाए। विशेषज्ञों की राय में विष की मात्रा मृत्यु कारित करने के लिए अपर्याप्त थी। ए ने निम्नलिखित में से कौन सा अपराध किया? ए ने क्या काम किया? अपनी माताजी को मारने के लिए आप उनके पीने वाले दूध में जहर के दो दाने डाल दिए, और ये उद्देश्य उसका था कि माताजी पिए और मर जाएं, माताजी पिए और मर जाएं। पर विशेषज्ञों ने माना कि जितना जहर उसने दिया था वो मृत्यु कारित करने के लिए अपर्याप्त था, तो माताजी बच गई या कुछ थोड़ी बहुत दिक्कत हुई होगी, मान लिया बच गई। तो ए ने निम्नलिखित में से कौन सा अपराध किया? हत्या कारित करने का प्रयत्न किया, घोर उपति कारित करने का प्रयत्न किया, हत्या करने का प्रयत्न, हत्या किया, या मात्रा अपर्याप्त होने के कारण कोई अपराध नहीं हुआ। ठीक है, तो बिल्कुल नहीं, उसने तो अपनी तरफ से काम कर दिया था, हत्या नहीं, घोर उपति वाला कोई मामला है नहीं, तो हत्या कारित करने का प्रयत्न किया, अटेम्प्ट टू मर्डर लगेगा। अगला प्रश्न है, एक महिला आत्महत्या करने के लिए गोद में बच्चा लेकर तेजी से कुएं की ओर जाती है, किंतु किंतु उसे रास्ते में ही पकड़ लिया जाता है, तो क्या वह दोषी है? देखो आपको पता होगा जो धारा 309 है वो आत्महत्या के प्रयत्न को बताती है। आत्महत्या का यदि कोई प्रयत्न भी करता है तो उसके लिए एक वर्ष का कारावास है। पहले इसको असंवैधानिक बता दिया गया, उसके बाद इसको क्या कर दिया गया कि नहीं भाई ये मौलिक अधिकारों में केवल जीवन जीने का अधिकार है, मरने का अधिकार नहीं है, क्योंकि कोई भी मौलिक अधिकार नकारात्मक नहीं हो सकता है। तो आत्महत्या कारित करने का जो प्रयत्न है उसका अपराध लगेगा। हत्या का, हत्या की तो बात ही नहीं है, मानव वध की कोई बात नहीं है, ठीक है, मानव वध की कोई इसमें बात नहीं है, जो हत्या की कोटि में नहीं आता, ये भी नहीं होगा, और उपयुक्त में से कोई नहीं, ये भी नहीं होगा। तो आ, सॉरी इसमें ये क्या नाम, हत्या आत्महत्या कारित करने के प्रयत्न की, ठीक है, आत्महत्या कारित करने के प्रयत्न की, तो यदि वह कुएं में कूद जाती और बच जाती तो आत्महत्या का प्रयत्न होता, तो ये भी नहीं हुआ, तो इसमें हो जाएगा उपयुक्त में से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, अ एक महिला ब को गर्भपात कारित करने के आशय से एक विषैली दवा देता है। ए ने क्या काम किया, एक बी एक महिला है, अ एक महिला ब को गर्भपात कारित करने से एक विषैली दवा देता है। <coughs> एक व्यक्ति है ए, उसने क्या काम किया, जो बी है स्त्री है, उसका गर्भपात कि उसका मिसकैरेज हो जाए, अबॉर्शन उसका हो जाए, उसलिए उसको जहरीली दवा दे दिया। और यह पाया जाता है कि वह महिला बी जो है वह गर्भवती थी नहीं। तो अब यहाँ पर क्या माना जाएगा, ए ए ने क्या अपराध किया? ए प्रयत्न का दोषी नहीं है, ए प्रयत्न का दोषी है, ए हत्या का दोषी है, या ए किसी भी अपराध का दोषी नहीं है। तो आपको पता होना चाहिए कि अभी अगर वो गर्भपात कारित हो जाता तो फिर तो गर्भपात कारित करने का दोषी होता, पर यहाँ पर उसने प्रयत्न तो कर दिया था, तो यहाँ पर वह प्रयत्न करने का दोषी माना जाएगा। उम्मीद करता हूँ बहुत अच्छी समझ आपकी डेवलप हो रही होगी। अगला प्रश्न है, नीचे दिए गए कथनों में से असत्य कथन को इंगित कीजिए। इनमें से आपको असत्य कथन को बताना है, असत्य कथन कथन कौन सा है। अपराध करने का प्रयत्न सदैव दंडनीय होता है, बिल्कुल सही बात है भाई। अपराध करने की तैयारी अपवादित मामलों में दंडनीय है, बिल्कुल। अपराध करने की तैयारी वैसे तो कोई अपराध में नहीं मानी जाती, पर धारा 121 आपको याद होगी, भारत सरकार के विरुद्ध युद्ध छेड़ना, प्रयत्न करना या दुष्प्रेरण करना एक मृत्युदंड से दंडनीय अपराध है। पर आप भारत सरकार के विरुद्ध यदि युद्ध छेड़ने की तैयारी भी कर रहे हैं ना, तो भी आप अपराधी माने जाएंगे। तो अपराध करने की तैयारी अपवादित मामले, अपवादित मामले 121 है ना, तो ये भी आपका इसमें क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। तीसरा है, निगमों को अपराधों के लिए दायित्वाधीन नहीं ठहराया जा सकता। ठीक है, निगम, जो निगम होते हैं उनको अपराधों के लिए दायित्वाधीन नहीं, बिल्कुल नहीं। अगर निगम कोई है, कोई पूरा समूह है, पूरी कॉरपोरेट बनी हुई है, तो अगर उनकी तरफ से कुछ ऐसा काम चल रहा है तो उनको भी अपराध के लिए दायित्व उनका बनता है, वो भी जिम्मेदार हैं। ठीक है, ये हमारा ये हमारा गलत हो जाएगा, ये असंगत है। अगला भी देख लेते हैं, आपराधिक कार्य और आपराधिक मनस्थिति में पारस्परिक संबंध होना आवश्यक है। बिल्कुल, अगर आपका दुराशय उस चीज का है, अब आपको किसी को मारना है और आप जाके किसी को लड्डू मतलब लड्डुआ दे आए, ठीक है, या कुछ क्या कर आए, थप्पड़ मार के चले आए, हड्डी तोड़ दें, तो मामला अलग हो जाएगा। तो आपराधिक मनस्थिति और आपराधिक कार्य दोनों का एक जैसा होना जरूरी है। अगला प्रश्न है, ख की हत्या करने के विचार से क रात्रि में ख के शयनागार में घुसता है, ये तो हमने देख लिया, ठीक है, तो इसमें क्या हो जाएगा, गृह अत्याचार का दोषी है, क्वेश्चन रिपीट हो गया। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा आपराधिक प्रयत्न का दृष्टांत नहीं है, यानी कि इसमें कोई, इनमें कौन से में अटेम्प्ट नहीं हुआ है, मतलब प्रयास नहीं किया गया है, कौन सा नहीं है। तो क ख को मार डालने के आशय से एक खाली गाड़ी पर खा, एक खाली गाड़ी में ख को उसमें बैठा हुआ समझकर गोली चलाता है, ठीक है। क्या करता है कि क क खा पता नहीं क्या हो रहा है, ए बी कर देता हूं मैं, ए बी को मार डालने के आशय से एक खाली गाड़ी पर जिसमें उसकी उसका मानना है कि ख को उसमें बैठा हुआ समझकर गोली चलाता है, तो बिल्कुल भाई ये प्रयत्न माना जाएगा। मान लिया ए है, वो बी को मारना चाहता है और वो एक खाली गाड़ी में गोली चला देता है, पर उसका मानना यह है कि ख अंदर बैठा है, तो यहाँ पर क्या माना जाएगा, आ, प्रयत्न माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? बताओ बताओ भाई, दिमाग लगाओ कि प्रयत्न माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? बिल्कुल प्रयत्न माना जाएगा। अगला है आपका इसमें क गर्भपात कारित कराने के आशय से ख को दवा दिलाता है, परंतु ख गर्भवती नहीं है, ये देखा हमने प्रयत्न में है। क ख को मार डालने के आशय से उसमें आर्सेनिक संख्या जहर होता है, ठीक है, उसे आर्सेनिक संख्या चीनी समझकर खिलाता है। क्या करता है? चीनी समझकर खिलाता है। तो यहां पर क्या है, क्या माना जाएगा, अपराध माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? बताइए, अपराध माना जाएगा कि नहीं माना जाएगा? बिल्कुल यहां पर यह भी प्रयत्न करने का माना जाएगा। और क नकली सिक्के बनाने के उद्देश्य से रंग प्राप्त करता है, तो अभी रंग ही तो प्राप्त किया है उसने, अभी उसने कोशिश नहीं किया है, तो यहाँ पर ये प्रयत्न करने का उद्देश्य नहीं माना जाएगा। ये चीज आप प्रश्न देखते हैं, ये देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए गए हैं और इसमें बोल रहा है इनमें से एक मानहानि के आरोप के लिए योग्य सफाई नहीं है। मान लिया किसी ने किसी की मानहानि कर दी और वहां जाके जाके कोर्ट में सफाई दे रहा है कि भाई जिसकी मैंने मानहानि की तो इसमें ये बात है, सफाई योग्य नहीं है, ठीक है, सफाई योग्य नहीं है, आप सफाई नहीं दे सकते। यही पहला ऑप्शन इसमें हो जाएगा, जिसकी मानहानि हुई है वह मृत है। ऐसे थोड़ी होता है कि अब वो बोला कि भाई जिसकी मैंने मानहानि की वह तो मृत था, तो मैंने मानहानि की नहीं, सफाई दे रहा है मानहानि के केस में, तो यही इसमें ऑप्शन हो जाएगा। देखो उसमें बहुत सारी कंडीशन आती है अलग अलग, ठीक है। आपको एक चीज पता होनी चाहिए, मृत व्यक्ति की भी मानहानि हो सकती है यदि उसके निकटतम रिश्तेदारों संबंधियों को लग जाए कि उसकी मानहानि की गई है। और उसमें कुछ कंडीशन है कि सत्य बात का लांछन मानहानि नहीं है, लोकहित में है तो मानहानि नहीं है, लांछन सद्भाव पूर्वक था और सार्वजनिक मामले से संबंधित था तो तो मानहानि नहीं है, लांछन कोर्ट कार्यवाही की रिपोर्ट थी जो पर्याप्त मात्रा में सत्य थी, तो ये सब मामले हैं जो बिल्कुल सही हैं, ये सफाई दी जा सकती है, ये सफाई दी जा सकती है कि भाई मैंने मानहानि की, लांछन सत्य था, लोकहित में था तो मान जाएगा कोर्ट, सद्भावना पूर्वक था, सार्वजनिक मामला था तो मान जाएगा कोर्ट, लांछन कोर्ट की कार्रवाई की रिपोर्ट थी भाई और पर्याप्त मात्रा में सत्य थी तो मान जाएगा कोर्ट। पर अगर आप कहोगे कि जिसकी मैंने मानहानि की वह हमारा क्या है, वह मरा हुआ है, तो ये नहीं माना जाएगा, आपको वहां पे दंड भुगतना पड़ेगा। तो धारा चार सौ निन्यानवे मानहानि है, जबकि पाँच सौ में उसका दंड है। अगला प्रश्न है, मानहानि के अपराध के विषय में निम्नलिखित कथन में से कौन सा सत्य नहीं है? ठीक है, मानहानि के मामले में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है, ये बात आपको ध्यान रखनी चाहिए।
यह शब्द, यह शब्दों बोले गए अथवा पढ़ने के लिए आशयित इशारा या दृष्टिगत गोचर रूप में होना चाहिए। ठीक है, बिल्कुल सही बात है कि आपने इशारा कर दिया, बोल दिया, कहीं पे कुछ आर्टिकल पब्लिश करा दिया, कुछ भी करा दिया तो मानहानि मानी जाएगी। इसका बाद है, इसका प्रकाशन अवश्य होना चाहिए। नहीं भाई, ये बात नहीं है। आपने लिख दिया, पढ़ दिया तो जरूरी नहीं कि उसका प्रकाशन भी हो। ठीक है, जरूरी नहीं है कि उसका प्रकाशन भी हो, तो ये आपका इसमें गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, यह एक व्यक्ति की प्रतिष्ठा को दूसरों की दृष्टि में कम कर देता है, यह बिल्कुल सही है। यह आशयित भी हो सकता है और उपेक्षा पूर्वक भी हो सकता है, यह भी सही है, जबकि दूसरा इसमें आपका गलत हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा मामला आपराधिक प्रयत्न से संबंधित है? आपराधिक, अभी बताया था मैंने कौन सा था, अभी बताया था भैया कौन सा था, मोहम्मद याकूब वाला भी तो बताया था, ठीक है, और अभयानंद वाला बताया था, अभी पीछे बता के मैं आपको आया हूं। अगला है हमारा, एक्स जेड को घोर उपहति करने के भय में डालकर बेईमानी से जेड को उत्प्रेरित करता है कि वह एक कोरे कागज पर हस्ताक्षर करके उसे एक्स को परिदत्त कर दे। एक्स ने कौन सा अपराध किया? एक्स ने क्या काम किया, जेड के पास गया, उसको डराया धमकाया कि भाई मैं तुझे घोर उपहति कारित कर दूंगा, तुझे गंभीर चोट पहुंचा दूंगा मैं, अगर तुझे इस चीज से बचना है तो तू एक कोरे कागज पर मुझे हस्ताक्षर करके दे दे, परिदत्त कर दे। तो यहां पर माना जाएगा कि उसने कौन सा अपराध किया, कोई अपराध नहीं किया, आपराधिक दुर्विनियोग किया, उद्दापन किया, या उसने लूट का अपराध किया, ये आपको बताना पड़ेगा। तो आपको मानना पड़ेगा यहाँ पे उसने उद्दापन किया, एक्सटॉर्शन, रंगदारी की घटना को अंजाम दिया, धारा तीन सौ तिरासी, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, एक्स है जो है वो वाई की सम्मति के बिना, सम्मति के बिना वाई के कब, कब्जे में से एक वृक्ष को बेईमानी से लेने के आशय से वी की भूमि पर लगे हुए एक वृक्ष को काट डालता है। एक्स किस अपराध का दोषी है? एक्स किस अपराध का दोषी है? तो आपको ये चीज ध्यान रखनी चाहिए कि जब एक्स है और उसको पता है कि वाई की परमिशन नहीं ली गई है और वाई के कब्जे में एक वृक्ष लगा हुआ है, उसे बेईमानी से लेने के आशय से उसने क्या काम किया, वी इसकी वी की भूमि पर लगे हुए एक वृक्ष को काट डालता है। तो एक्स किस अपराध का दोषी है? तो यहां पर आपको सीधे सीधे पता होना चाहिए किस अपराध का, किसी अपराध का नहीं जब तक कि वृक्ष ले जाया ना जाए, नहीं, अगर काट दिया तो तुरंत दोषी हो गया। संपत्ति के आपराधिक दुर्विनियोग का, आपराधिक न्यास भंग के अपराध का, जो ही वृक्ष भूमि से पृथक किया गया तो ही चोरी का अपराध हो गया। तो आपको एक चीज पता होनी चाहिए कि चोरी में क्या होता है कि बेईमानी होती है, बिना सम्मति के होता है और चल संपत्ति होती है। ये बहुत जरूरी है। यहाँ पे वहां पे क्या होती है, चल संपत्ति होती है। जबकि आपने देखा होगा कोई भी पेड़ है तो पेड़ तो अचल संपत्ति है, एक जगह ठहरा हुआ है, पर जब जैसे ही यहाँ पे काटना शुरू किया और जैसे ही ये कट के धड़ाम से नीचे गिरा तो अब ये पेड़ अचल संपत्ति ना होके चल संपत्ति हो गई। तो जो ही वृक्ष भूमि से पृथक भूमि से पृथक किया गया और नीचे गिरा, त्यों ही चोरी का अपराध उस व्यक्ति के माथे गढ़ा गया। धारा 378 आपको याद रखनी है। अगला प्रश्न है हमारा, एक महिला रेल का टिकट लेना चाहती थी, स्टेशन पर खिड़की पर भीड़ लगी थी, उसने एक्स से जो खिड़की के पास था उसे एक टिकट लेने को कहा, उसको एक टिकट लेने को कहा और उसे रुपए दे दिए। एक्स ने रुपए लिए और टिकट देने के बजाय रुपए लेकर भाग गया। एक्स ने कौन सा अपराध किया, ये ध्यान रखना है। मतलब कि एक औरत थी, वो टिकट लेना चाहती थी और स्टेशन की खिड़की पे क्या था, बहुत ज्यादा भीड़ लग गई थी, तो खिड़की के पास एक एक्स नाम का व्यक्ति खड़ा था, तो उसने क्या काम किया, उस व्यक्ति को पैसे दे दिए और कहा भैया हमारा टिकट ले दो। तो उसने टिकट लेने की बजाय क्या काम किया, टिकट भी नहीं दिया और पैसे लेकर भाग गया। तो एक्स ने यहाँ पर क्या काम किया, सीधे सीधे आपको पता होना चाहिए, एक्स ने यहाँ पर क्या काम किया, आपराधिक दुर्विनियोग का कार्य किया, उसने आपराधिक दुर्विनियोग किया, उसके पैसे को हजम करके वो भाग गया। उसके बाद अगला है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत न्यायालय के किसी निर्णय या आदेश के अनुसरण में किया गया कार्य अपराध नहीं है? तो धारा 78 आप याद रखेंगे। धारा 78 में मैंने बताया था जल्लाद को बचाओ भी है, ठीक है, ये बात मैंने आपको बहुत अच्छे से समझाई थी, बताई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरण का प्रावधान है? षड्यंत्र द्वारा दुष्प्रेरण का प्रावधान है तो 107 दो आपको पता होना चाहिए। 107 में दुष्प्रेरण के प्रकार हैं। पहला एक में है आपका उकसाना, एक में है आपका उकसाना भड़काना, दूसरे में है षड्यंत्र द्वारा, और तीसरे में है भैया आपका क्या, सहायता द्वारा। तो आपको याद रखना है धारा 102, 107 का 2। अगला प्रश्न है, ए को बी ने चाय के लिए आमंत्रित किया, जबकि बी चाय बनाने के लिए रसोई में था। तब ए को मेज पर एक सोने की अंगूठी मिली। ए उसे उठाता है और वह कुछ समय पश्चात बेईमानी से ले जाने के आशय से कमरे में कहीं रख देता है। ए ने कौन सा अपराध किया? मतलब क्या हुआ कि ए को बी ने चाय पे बुलाया कि भाई तुम मेरे घर आ जाओ। बी ने कहा कि भाई मेरे घर आ जाओ, तुम चाय पी लो। अब बी चाय बनाने के लिए रसोई में चला गया, तो वहां पे ए ने देखा कि मेज पे सोने की अंगूठी रखी है, उसने उसे उठाया और कुछ समय पश्चात बेईमानी से ले जाने के आशय से उसने कमरे में कहीं और रख दिया जिससे उसको दिखे ही नहीं। तो ए ने यहां पर कौन सा अपराध किया? तो आपको सीधे पता होना चाहिए, चोरी का अपराध किया, ठीक है, बेईमानी से।
अगला प्रश्न है, पागलपन का प्रतिरक्षा का विकास निम्न में से किस आधार पर हुआ? तो मैकनॉटन का जो वाद है, मैकनॉटन का जो वाद है, मैकनॉटन का नियम है, उसको आंख बंद करके विकृत चित्तता, पागलपन, धारा चौरासी, ये आपको सीधे सीधे याद। अगला प्रश्न देखते हैं, एक्स वाई को जेड के लिए उकसाता है, मतलब एक्स ने क्या काम किया, वाई को उकसाया जेड के लिए, और उकसाए जाने पर वाई ने जेड को चाकू भोंक दिया, जिसका घाव ठीक हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? मान लिया क्या हुआ कि एक्स है, एक्स ने वाई को भड़काया कि तुम जेड को मार दो, जेड को मार दो, हत्या कर दो, इसने भड़काया, तो अब वाई ने जाके उसको चाकू मार दिया, उसने तो अपना काम कर दिया, और वह क्या हुआ, आपका क्या हो गया, आपका वह व्यक्ति आ, एक बीच बीच में काम आ जाते हैं, कभी बैटरी डाउन हो जाती है, कभी कुछ हो जाता है, तो आप समझ सकते हैं सब चीजें। तो हुआ क्या भैया, अब यहां पर कौन कौन का दोषी माना जाएगा, तो यहां पर जेड बच गया, तो सीधे सीधे बात है वाई पे यहाँ पे अटेम्प्ट टू मर्डर लगेगा, जबकि एक्स पे क्या होगा, एक्स दुष्प्रेरण का दोषी तो है, तो वो किस चीज के दुष्प्रेरण का दोषी होगा, हत्या का दोषी होगा या हत्या के प्रयत्न का दोषी होगा, ये चीज हम देख लेते हैं। वाई, वाई तो आप आंख बंद करके लगाना, हत्या के प्रयत्न का दोषी है, वाई हत्या के प्रयत्न के लिए और एक्स हत्या के प्रयत्न के लिए दुष्प्रेरण के लिए दायी है, बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। वाई हत्या के प्रयत्न का दोषी है और एक्स हत्या के दुष्प्रेरण का दोषी है, बिल्कुल, उसने तो हत्या का दुष्प्रेरण दिया था तो उसको वही दंड मिलेगा, ये चीज आपको ध्यान रखनी है। अगला प्रश्न है, शरीर और संपत्ति की प्रायोरिटी रक्षा में आक्रामक की मृत्यु कारित की जा सकती है, आक्रामक की मृत्यु कारित की जा सकती है, यानी कि यदि आप अपने या अन्य के शरीर की रक्षा कर रहे हैं या आप अपनी तथा अन्य की संपत्ति की रक्षा कर रहे हैं, अपनी तथा अन्य की संपत्ति की रक्षा कर रहे हैं और जो संपत्ति को या शरीर को नुकसान पहुंचा रहा है वह आक्रामक व्यक्ति, उसकी मृत्यु तक कारित की जा सकती है। वह कौन सी धारा में है? तो धारा 100 में शरीर की रक्षा करते हुए मृत्यु तक कारित करने का अधिकार है और धारा 103 में संपत्ति की रक्षा करते हुए आक्रामक की मृत्यु कारित करने का अधिकार है। और अब हमारा प्रश्न है, सबसे कम दंड का प्रावधान करती है, इनमें से सबसे कम दंड किसमें दिया जाता है? ठीक है, सबसे कम दंड किसमें दिया जाता है? तो धारा 510 में दिया जाता है। ये चीज आपको इसमें ध्यान रखनी चाहिए कि धारा 510 में सबसे कम दंड दिया जाता है। अब धारा 510 है क्या, ये चीज भी हमें याद रखनी, समझनी बहुत ज्यादा जरूरी है। अपना दिमाग लगाइए, देखें आप क्या बताओगे। तो धारा 510 में है मत्त व्यक्ति द्वारा लोकाचार में अब, लोकस्थान में अवचार। मत्त व्यक्ति द्वारा, मत्त व्यक्ति द्वारा लोक स्थान में अवचार, लोक स्थान में यानी कि शराब पी के पब्लिक में ड्रामा करना, ये आ, क्या है, 510 में है। ज्यादा से ज्यादा 24 घंटे की जेल होती है या 10 रुपए का जुर्माना होता है। इससे कम सजा आई आईपीसी कहीं भी नहीं दे रही है। अगला प्रश्न देखते हैं, <clears throat> एक दो क्वेश्चन और रह गया है। एक्स वाई की हत्या करता है तथा जेड वाई के मृत शरीर को छिपा देता है, जेड ने निम्नलिखित में से कौन सा अपराध किया? एक्स ने तो वाई को मार दिया, तो एक्स तो हत्या का दोषी हुआ, जबकि जेड ने क्या काम किया, इस वाई के मृत शरीर को कहीं ले जाके छुपा दिया, कहीं ले जाके क्या किया, छुपा दिया। तो जेड ने क्या काम किया, हत्या का प्रयत्न किया? नहीं। हत्या के दुष्प्रेरण का काम किया? नहीं। षड्यंत्र का काम किया? नहीं। हत्या के अपराध को लोप करने का कार्य किया। ये चीज आपको यहां ध्यान रखनी चाहिए। और आखिरी प्रश्न है, तुच्छ अपराध को क्षम्य बनाती है। आपको पता होना चाहिए धारा पिचानवे से लेके 106 अध्याय 4 साधारण अपवाद में ये आपका किसमें आता है, ये आपका आता है प्राइवेट प्रतिरक्षा वाले मामले में, है ना, प्राइवेट प्रतिरक्षा वाले छियानवे, सॉरी छियानवे से एक सौ छह, छियानवे से एक सौ छह और पिछहत्तर से पिचानवे, ये आ गया। तो पिचानवे में तुच्छ अपराध है, छोटे मोटे कार्य अपराध नहीं माने जाते, छोटे मोटे कार्य अपराध नहीं माने जाते। आपने भीड़ में किसी को धक्का दे दिया, किसी का पेन उठा के काम कर लिया है, थोड़े ही के पेन उठा काम कर लिया है, भाई तेरे को मौत दिलवाऊंगा, चल कोर्ट में, ऐसा नहीं होता। तो आज आईपीसी खत्म हो गया है, तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूले। उम्मीद करता हूँ सब चीज समझ में आई होंगी, और मैक्सिमम अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए जिससे सबका भला हो सके। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे ramjikipathshala। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।